Hello friends, welcome back to the channel. और देखिए फाइनली वो घड़ी आ चुकी है कि आपका सीईटी का एग्ज़ाम पाँच और छः नवंबर को होने वाला है और इसके लिए जो तैयारियां है आपकी पूरी तरह से स्टार्ट हो चुकी है। एनटीए और एचएसएससी ने जो हरियाणा के अंदर ग्रुप सी और ग्रुप डी के लिए जो भर्ती होने के लिए कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट सीईटी है, उसकी तैयारियों को अंतिम रूप देने के लिए बैठक की है, उन्होंने मीटिंग की है और सारी की सारी तैयारी आपकी बिल्कुल हो चुकी है। ऑलमोस्ट जो भी डिसीजन लेने हैं कि कौन से आपके परीक्षा के अंदर रहेंगे, कब आपका एडमिट कार्ड रिलीज़ किया जाएगा, क्या क्या आपकी इंस्ट्रक्शन रहेगी जो कि आपको फॉलो करनी है एग्जाम देते टाइम, यहाँ तक कि आपका परिवहन के लिए बसेज वगैरह के लिए भी आपकी जो सीटें हैं वो एडवांस में ही आप बुक करा सकोगे, ऑफलाइन भी और ऑनलाइन भी। कौन कौन से ज़िले रहेंगे जहाँ पर आपका जो सेंटर है वह आएगा, ठीक है। सत्रह ज़िलों में बारह सौ बासठ सेंटर है जो कि डिसाइड किए गए हैं कि बारह सौ बासठ सेंटरों पर आप ये एग्जाम है उसको दे पाओगे। और टोटल आपके ग्यारह पॉइंट छत्तीस लाख जो उम्मीदवार है, कैंडिडेट है, वे पाँच और छः नवंबर को अपना ये एग्ज़ाम देंगे। तो सारी की सारी तैयारियाँ, और यहाँ पे जो ये आप देख रहे हो, यहाँ पे ये जो न्यूज़ है इसमें पूरा डिटेल गिवन है कि कब आपका एग्ज़ाम है, कितनी शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम है, किस टाइम आपका एग्ज़ाम है, कैसे आपको जाना है, कौन कौन से सेंटर पर आपको जाना है, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि जो एडमिट कार्ड है, एडमिट कार्ड आप लोगों के सात दिन पहले निकाले जाएंगे और जो आपका सेंटर रहेगा, परीक्षा केंद्र रहेगा, वहाँ पर आपको पेन तक नहीं ले जाने दिया जाएगा। आप पेन भी नहीं ले लेके जा सकते और जो भी ईयर आपके रिंग, नोज पिन जो भी है, कुछ भी अलाउड नहीं होगा, सब कुछ आपको निकाल कर जाना है, ठीक है। इयर वगैरह है, आपके नोज पिन है, हाथों में चूड़ियाँ वगैरह है, तो ये सब, या पैरों में पायल वायल, आपको कुछ भी नहीं डाल के जाना, सभी आपके क्या बिल्कुल बैन है। और इसी के साथ ही ग्यारह लाख छत्तीस हज़ार आठ सौ सत्तानवे परीक्षार्थी हैं जिन्होंने आवेदन किया है और वे पाँच और छः नवंबर को दो शिफ्ट में आपका एग्जाम कराया जाएगा। तो सुबह एक शिफ्ट रहेगी आपकी साढ़े दस से बारह बजे तक और जो दूसरी शिफ्ट रहेगी वो रहेगी आपकी तीन से लेकर चार बजे तक। तो ये आपकी शिफ्ट रहेगी और आपको एग्जाम सेंटर पर एक घंटा पहले पहुंचना होगा। जो भी आपका टाइमिंग रहेगा एक घंटा पहले आपको पहुंचना होगा। देखिए मैं यहाँ पे आपको और अच्छे से दिखा देती हूँ। तो परीक्षा केंद्र पर एक घंटे पहले पहुंचना होगा। एडमिट कार्ड की बात करते हैं तो परीक्षा में सात दिन पहले ही आपके एडमिट कार्ड रिलीज़ किए जाएंगे। तो अट्ठाईस अक्टूबर से आप अपने जो एडमिट कार्ड है उनको डाउनलोड करना शुरू कर दोगे। अट्ठाईस अक्टूबर को साइट पर आपके एडमिट कार्ड आ जाएंगे और नकल व पेपर लीक रोकने के पूरे पूरे इंतजाम किए गए हैं। पूरा सेंटरों पर आपके जैमर लगेंगे, वीडियोग्राफी आपकी होगी, सुरक्षा की जिम्मेदारी हरियाणा पुलिस की होगी, ठीक है। परीक्षार्थी है वे पहले और आखिरी के तीस मिनट में वॉशरूम में भी नहीं जा सकेंगे और अगर कोई इन नियमों का उल्लंघन करेगा तो उससे उसका जो पेपर है उसको कैंसिल कर दिया जाएगा और इन फ्यूचर वह एचएससी की जो परीक्षा है उनको नहीं दे पाएगा। तो इस तरह से पूरे अच्छी तरह से आपका वेरिफिकेशन होगा, परीक्षार्थी की वेरिफिकेशन भी होगी। आईरिस सिस्टम आपका अपनाया गया है जो कि आधार कार्ड से लिंक होगा। अगर यहाँ पर किसी दूसरे परीक्षार्थी ने आपका पेपर दिया है तो फिर नेक्स्ट टाइम जब कोई भी एग्जाम होगा हरियाणा के अंदर तो वह वह एग्जाम नहीं दे पाएगा, क्योंकि वहाँ पे फिर चेकिंग होगी तो क्रॉस चेकिंग आपकी हो जाएगी और जिसमें वह ईजिली पकड़ा जाएगा। कोविड नाइन्टीन की अगर बात करते हैं तो उसके नियम आपको फॉलो करने होंगे। एनटीए खुद सेंटर पे ही आपको मास्क प्रोवाइड कराएंगे और आपको जो सैनिटाइजर है वो सेंटर पे ही आपको मिलेगा, ठीक है। तो किन जिलों में आपके परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं, यहाँ पे आपके जिले ये गिवन है और टोटल सेंटर है, तो यहाँ पे टोटल आपके सत्रह जिले हैं जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। फरीदाबाद, चंडीगढ़, कुरुक्षेत्र, करनाल, गुड़गांव, सिरसा, पानीपत, अंबाला, सोनीपत, यमुनानगर, हिसार और आपका फतेहाबाद, पंचकुला, महेंद्रगढ़, पलवल, नारनौल, रेवाड़ी। तो टोटल आपके सत्रह जिले हैं और सेंटर है टोटल आपके बारह सौ बासठ। यहाँ से आप अपने ज़िले के अकॉर्डिंग देख सकते हो कि आपके ज़िले में कितने सेंटर है, ठीक है। तो पांच ज़िले हैं जिनमें सेंटर आपके नहीं रखे गए हैं, तो उन पांच ज़िलों को छोड़कर बाकी के यहाँ पे सारे के सारे ये ज़िले गिवन है। इसी के साथ ही जो रोडवेज के महानिदेशक सीएम दहिया जी है, उनका कहना है कि उनको भी एक तरह से एसएससी ने वहाँ पे पत्र लेटर वहाँ पे लिख दिया है और बोल दिया कि सत्रह जिलों के लिए चार से सात नवंबर तक बसों की खास व्यवस्था रोडवेज महा निदेशक उनको करनी है, जो कि आपके दहिया जी, तो उन्होंने भी बोल दिया है कि जितनी बसों की ज़रूरत होगी उसी के अनुसार हम सोमवार को शेड्यूल बना देंगे और जो परीक्षार्थी है उनको इजीली बसेज अवेलेबल रहेगी और टिकट है वे पहले ही अपनी टिकट करा सकते हैं। ऑनलाइन बुकिंग भी आपकी हो सकती है और ऑफलाइन बुकिंग भी आप पहले से ही करा सकते हो। और पेपर पैटर्न क्या होगा, पेपर पैटर्न आप सभी को पता है, सौ आपके पर्सन हो रहेंगे और जिस इसके आपके पचानवे अंक होंगे, पाँच अंक आपके सामाजिक आर्थिक आधार पर मिलेंगे, ठीक है। और बाकी के आपके जो भी स्पेसिफिक आपके जो भी रीजनिंग मैथ्स जो भी आपके सब्जेक्ट है हरियाणा जी के वगैरह इस तरह से मिलेंगे। और इसी के साथ ही जो एग्जाम पैटर्न के अंदर आपका एक मेन चेंज किया गया है वो है सर्कल को लेकर। आप अभी आपको सीईटी में टोटल पाँच सर्कल देखने को मिलेंगे, ठीक है। और जो पांच सर्कल है वह अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपको कोई भी ऑप्शन नहीं आता है तो फिर आपको पांचवा जो गोला होगा उसको आपको भरना होगा और अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो आपके पॉइंट नाइन फाइव मार्क्स काट लिए जाएंगे। तो इसी इसीलिए यहाँ पे बेसिकली जो पांचवा विकल्प रहेगा पर्सन का या पांचवा गोला है वो अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यानी आपको अगर कोई भी जवाब नहीं आ रहा है तो उस केस में आपको जो पांचवा विकल्प है वह भरना होगा। आयोग ने पच्चीस प्रतिशत पर्सन हरियाणा से जुड़े होने का सुझाव दिया। ये तो आपको जो भी पैटर्न था, एग्जाम पैटर्न सिलेबस है, उसके अकॉर्डिंग आपको अपना पेपर देखने को मिलेगा, ठीक है। आंसर की और रिजल्ट कब आएगा, देखिए यहाँ पे ये भी आपका क्लियर हो चुका है। तो परीक्षार्थी ने जो ईमेल आईडी दी हुई है उसी पर आपका परीक्षा के चौबीस घंटे बाद ही रिस्पॉन्स शीट आ जाएगी। कितना अच्छा सिस्टम आपका हो चुका है, चौबीस घंटे के बाद ही आपकी रिस्पॉन्स शीट आ जाएगी और इसमें बताया जाएगा कि कितने परसेंट हल किए हैं और एक सप्ताह में ही आपके आंसर की आ जाएगी।
ऑब्जेक्शन के लिए एक पर्सन की सौ रुपये की फ़ीस होगी और आपका दावा से ही मिली तो राशि आपको वापस मिल जाएगी, अन्यथा फिर आपके जो सौ रुपये है वे जब्त कर लिए जाएंगे, ठीक है। ये तो अच्छी बात है, अगर आपका आंसर सही है तो आपको सौ रुपये, और यहाँ पे जो सौ रुपये जो फीस रखी गई है ज़्यादा फीस भी नहीं है, तो ईजिली अगर आपको किसी भी क्वेश्चन पे डाउट लगेगा तो आप वहाँ पर ऑब्जेक्शन फाइल कर सकते हो। और एक डेढ़ माह के अंदर ही, अभी पाँच और छः नवंबर को आपका एग्जाम होगा, तो दिसंबर क्या पता पाँच छः पाँच छः दिसंबर तक ही, मीन्स दिसंबर मंथ के अंदर ही आपका जो रिजल्ट है वह भी आपका डिक्लेयर हो जाएगा। इस परीक्षा का मेन उद्देश्य क्या है, तो जो चेयरमैन है एचएससी के चेयरमैन भोपाल सिंह खदरी जी का कहना है कि इस परीक्षा को मेरिट लिस्ट में आने वाले युवा ग्रुप सी की नौकरी के लिए विभागीय परीक्षा देकर भर्ती हो सकेंगे और ग्रुप डी की भर्ती सीईटी की मेरिट के आधार पर हो जाएगी। इस परीक्षा के तुरंत बाद आयोग ग्रुप सी की करीब चालीस हज़ार और ग्रुप डी की बाईस हज़ार भर्तियां करेगा। परीक्षा की सभी तैयारियां पूरी पूरी कर ली गई है। तो आप लोगों के लिए कितना इंपॉर्टेंट है, जैसे ही आपका ये एग्जाम होगा सीईटी का, तो उसके बाद तुरंत आपको ग्रुप सी की और ग्रुप डी की बहुत सारी वैकेंसीज देखने को मिलेगी। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि ग्रुप सी की चालीस हज़ार वैकेंसीज आपकी निकाल दी जाएंगी और ग्रुप डी की आपकी बाईस हज़ार वैकेंसीज निकाल दी जाएंगी। और ये बिल्कुल ये जो चालीस और बाईस हज़ार ग्रुप सी और डी की जो भर्तियाँ हैं, इनकी परीक्षा के लिए भी तैयारी पूर्ण करी जा चुकी है। सिर्फ ये पाँच और छः नवंबर को आपका एक बार सीईटी का एग्जाम हो जाए और एक डेढ़ महीने के अंदर ही सीईटी का आपका रिजल्ट है उसको भी डिक्लेयर कर दिया जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से पूरी डिटेल यहाँ पे CET Exam को लेकर पूरा डिटेलिंग यहाँ पे आ चुकी है। हर एक पॉइंट्स यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से क्लियर किया जा चुका है कि एग्जाम कब है, किस टाइम है, कौन से सेंटर आपके रहेंगे, कौन से जिले में होगा, एडमिट कार्ड आपका कब रिलीज किया जाएगा, क्या आपका एग्जाम पैटर्न रहेगा, क्या सिलेबस है, नेगेटिव जो भी है आपका, ठीक है। और, और जो ये आपका चेंज किया गया है गोलों को लेकर, यहाँ पे ये भी सब बिल्कुल अच्छे से क्लियर है। अभी इस वीडियो के बाद I think आपका कोई भी डाउट नहीं रहना चाहिए सीईटी को लेकर। अभी आप बस अपनी जो तैयारी है पंद्रह दिन के अंदर अपना जितना हो सके उतना बेस्ट दीजिए और अपना जो एग्जाम है इसको क्रैक करके आइए। Best of luck, thank you.